सब्सक्राइब कीजिए Rajdhani educational group Pachkodiya YouTube channel को, बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और डाउनलोड कीजिए हमारा मोबाइल ऐप भी।
जय हिंद, जय राजधानी। कैसे हैं आप सभी? मैं HEMANT KUMAR SINGH, आप सभी का BIOLOGY मेंटर, एक बार फिर से हमारे Rajdhani Educational Group के यूट्यूब चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज जो हम पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ने वाले हैं ग्लाइकोलाइसिस के बारे में, ठीक है। इन द प्रीवियस लेक्चर हमने क्या डिस्कस किया था, मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में पायरुविक एसिड के फैट के बारे में और इसके साथ साथ जो है रेस्पिरेशन के कुछ एक बेसिक कंसेप्ट के बारे में, उसके बेसिक टाइप्स के बारे में हमने स्टडी किया था, ठीक है। आज हम पढ़ने वाले हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक और ये क्या है, ये है ग्लाइकोलाइसिस, ठीक है। ग्लाइकोलाइसिस के बारे में थोड़ा बहुत इंफॉर्मेशन जो है मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में भी दिया था, जब मैंने आपको बताया था कि किस तरह से पायरुविक एसिड से जो है बेसिकली उसका क्या, कौन कौन से सब्सटेंसेस में वो कन्वर्जन को शो करते हैं, इसके बारे में मैंने आपको कुछ एक बेसिक इंफॉर्मेशन प्रीवियस लेक्चर में भी दे दिया है, ठीक है। हम स्टार्ट करते हैं आज का बिल्कुल फ्रेश टॉपिक है ग्लाइकोलाइसिस के बारे में। यहाँ पर हम all the types of biochemical reactions, मतलब जैव रासायनिक अभिक्रियाएं जो इस ग्लाइकोलाइसिस में इन्वॉल्व होती हैं, उसे हम वन बाय वन स्टडी करेंगे, ठीक है। देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको समझा दूं कि ग्लाइकोलाइसिस जो है इसका मीनिंग क्या है, इस टर्म से हम किस तरह से जो है इसके पीछे क्या मीनिंग निकल रहा है, इसे हम पर्टिकुलर समझने के लिए क्या करते हैं, इसे टू टर्म्स में डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। मैंने क्या किया, ये देखिए यहाँ पर लिखा है ग्लाइको और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, लाइसिस लिखा हुआ है, ठीक है। इस ग्लाइकोलाइसिस टर्म का मीनिंग क्या होता है, तो देखिए यहाँ पर ये कहा जाता है कि जो ग्लाइको है किसको रिप्रेजेंट करता है, मैंने कहा यहाँ जो ग्लाइको होता है वो जनरली रिप्रेजेंट किसको करता है, ये ग्लूकोज को रिप्रेजेंट करता है। किसको, मैंने कहा ये ग्लूकोज को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। लेकिन अगर ये लाइसिस की बात करते हैं, लाइसिस का मीनिंग क्या होता है, लाइसिस का मीनिंग होता है ब्रेकडाउन। क्या होता है इसका मीनिंग, मैंने कहा इसका मीनिंग होता है ब्रेकडाउन, मतलब टूट जाना। तो मतलब यहाँ पे ये देखा जाएगा कि जो ग्लूकोज है उसका क्या हो जाएगा, मैंने कहा ब्रेकडाउन हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है, होता भी यही है, आपने प्रीवियस लेक्चर में भी देखा था when we studied about the fate of the pyruvic acid, वहां पर भी क्या हुआ था, ये जो ग्लूकोज था बेसिकली ग्लाइकोलाइसिस के बाद किसका फॉर्मेशन करता है, मैंने कहा आपको बताया था कि यहाँ पर वन मोल अगर ग्लूकोज की बात करते हैं तो वन मोल ग्लूकोज से कितने मोल पायरुविक एसिड का फॉर्मेशन होता है, मैंने कहा यहाँ पे टू मोल पायरुविक एसिड का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। मैंने कहा यहाँ पे क्या होता है, मैंने कहा टू मोल पायरुविक एसिड का फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे हम ये स्टडी करने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये two mole of pyruvic acid जो है वो कौन-कौन से केमिकल रिएक्शन से जो है बनते हैं। हम इन सभी स्टेप को वन बाय वन क्या करेंगे, स्टडी करेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो ग्लाइकोलाइसिस है इसका बेसिकली साइट क्या है, मतलब ये कहाँ होता है। हमने प्रीवियस लेक्चर में भी देखा था, मैंने आपको कहा था ग्लाइकोलाइसिस कहाँ होता है, ये कोशिका द्रव्य में संपन्न होती है। मतलब ये जो प्रक्रिया है ग्लाइकोलाइसिस की, है ना, ये कहाँ पर होता है, मैंने कहा कोशिका द्रव्य या फिर साइटोप्लाज्म में देखा जाता है, ठीक है। हम नेक्स्ट पॉइंट अगर स्टडी करें कि इसी ग्लाइकोलाइसिस को क्या कहा जाता है, मैंने कहा इसी ग्लाइकोलाइसिस को कहा जाता है क्या, इसे हम कहते हैं कॉमन पाथवे। क्या कहते हैं इसे, इसे कहा जाता है कॉमन पाथवे। लेकिन अब यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि बेसिकली इसे कॉमन पाथवे क्यों कहते हैं। देखिए कॉमन का मीनिंग क्या होता है, उभयनिष्ठ, ठीक है। इसे कॉमन पाथवे इसीलिए कहते हैं क्योंकि ये जो प्रक्रिया है वो बेसिकली टू कंडीशन में हमें देखने को मिलता है। मैंने कहा ये एरोबिक कंडीशन में भी होता है, ठीक है। मैंने बोला कि ये किस कंडीशन में हो रहा है, ये एरोबिक कंडीशन में भी होता है, एज वेल एज हम ये कहते हैं कि समटाइम ये एन एरोबिक कंडीशन में भी होता है, एन एरोबिक कंडीशन में भी होता है। बेसिकली मैंने कहा कि ये वायवीय परिस्थितियों में भी संपन्न होने को देखने को मिलता है और बेसिकली ये जो है अवायवीय परिस्थिति में भी हो सकता है, ठीक है। एरोबिक और एन एरोबिक दोनों ही कंडीशन पे ये कॉमन पाथवे होता है, इसीलिए बेसिकली इसे क्या कहते हैं, इसे जो है कॉमन पाथवे उभयनिष्ठ मार्ग कंसीडर किया जाता है। किस किस के बीच का, मैंने कहा ये जो एरोबिक रेस्पिरेशन का होता है और एन एरोबिक रेस्पिरेशन होता है, इन दोनों के मध्य का इसे मध्यवर्ती अवस्था कॉमन पाथवे माना जाता है। आप इतना जान चुके हैं कि अगर एरोबिक की बात करेंगे तो यहाँ पे बेसिकली क्या होता है, एरोबिक में बेसिकली क्या होता है, मैंने कहा ऑक्सीजन यहाँ पे प्रेजेंस होता है। बेसिकली यहाँ पे ये जो प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन होगा वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एनएरोबिक की बात करते हैं तो मैंने आपको कई बार बता दिया है ये क्या होता है, ऑक्सीजन के एब्सेंस में होता है। तो इसीलिए हमने देखा कि इसे कॉमन पाथवे क्यों कहा जाता है, मैंने ये बताया आपको। अब हम ये स्टडी करते हैं, इसे कॉमन पाथवे तो हमने कह दिया, लेकिन इस कॉमन पाथवे के साथ साथ इसे ही क्या कहते हैं, इसे ही कहा जाता है ई एम पी पाथवे। क्या कहते हैं इसे, इसे कहा जाता है ई एम पी पाथवे। मैंने प्रीवियस लेक्चर में भी आपको बताया था कि ई एम पी पाथवे क्यों कहा जाता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे डिटेल में देखते हैं ईएमपी पाथवे से क्यों कहते हैं, क्योंकि मैंने आपको थ्री साइंटिस्ट के बारे में बताया था स्टूडेंट। ये क्या क्या, ये कौन कौन से साइंटिस्ट थे, मैंने कहा ई से, मैंने कहा ये हो, ये थे बेसिकली एम्बडन। क्या नाम था इनका, एम्बडन नाम था। एम से कौन से साइंटिस्ट की हमने बात की थी, मैंने कहा ये थे मेयरहॉफ। क्या थे, मेयरहॉफ। तो एम्बडन और मेयरहॉफ, और साथ साथ मैंने यहाँ पे पी से बताया था किस साइंटिस्ट की हमने बात की थी। मैंने कहा यहाँ पे पी से हमने एक साइंटिस्ट की बात की, उनका नाम था पार्नास। क्या नाम था, पार्नास नाम था। तो इन तीनों साइंटिस्ट ने जो है कलेक्टिवली किसके बारे में बताया था, मैंने कहा ये ग्लाइकोलाइसिस के बारे में इन्होंने बताया था, इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं, इसीलिए हम इसे ईएमपी पाथवे कहते हैं।
एमडन मेयरहॉफ पार्नास पाथवे कहा जाता है। कॉमन पाथवे भी कहते हैं। होता कहाँ है? मैंने कहा ये होता है साइटोप्लाज्म में। और क्या बताया, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट तो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे ग्लाइको का मीनिंग ग्लूकोज, ग्लाइको रिप्रेजेंट करता है ग्लूकोज को, और लाइसिस का मीनिंग क्या होता है, ब्रेकडाउन। मतलब इसमें जो है one mole of the glucose है वो ब्रेकडाउन हो जाता है और किसका फॉर्मेशन करता है, मैंने कहा यहाँ पे two mole of pyruvic acid का क्या करेगा, फॉर्मेशन करेगा। लेकिन यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि ये जो ग्लूकोज है यहाँ पे नंबर ऑफ कार्बन कितना होता है, मैंने कहा यहाँ पे नंबर ऑफ कार्बन होता है सिक्स कार्बन। लेकिन अगर हम यहाँ पे पायरुविक एसिड की बात करते हैं, यहाँ पे नंबर ऑफ कार्बन कितना होता है, यहाँ पे नंबर ऑफ कार्बन होता है थ्री कार्बन, ठीक है। ये यहाँ पे थ्री कार्बन तो है, लेकिन बेसिकली कितने मोल है यहाँ पे, टू मोल है, तो हमें किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मैंने कहा टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो अब हम कितना बोल सकते हैं, मैंने कहा यहाँ पर भी क्या है, सिक्स कार्बन है into the two mole of the pyruvic acid. हालांकि one mole of pyruvic acid में नंबर ऑफ कार्बन कितने होते हैं, थ्री कार्बन ही होते हैं, ठीक है। हमने यहाँ पे कुछ एक बेसिक बातें जो हैं हमें स्टडी किया है। इसी के साथ साथ एक लास्ट पॉइंट और बताना चाहूँगा, इसके जो टेन केमिकल जो रिएक्शन होते हैं उससे पहले ये क्या है, मैंने कहा ये यहाँ पर देखिए ग्लाइकोलाइसिस के प्रोसेस में ये जो हम यहाँ पे दस प्रकार के जैव रासायनिक अभिक्रियाओं की बात करने वाले हैं, यहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगा कि बेसिकली यहाँ पर ना तो क्या, मैंने कहा ना तो यहाँ पे ऑक्सीजन रिलीज होता है, मतलब यहाँ पे ऑक्सीजन किसी भी पर्टिकुलर रिएक्शन में आपको मुक्त होता हुआ नहीं दिखाई देगा। ना तो यहाँ पे ऑक्सीजन, मैंने कहा ना तो मैंने कहा ऑक्सीजन रिलीज होता है, ना ये मैंने कहा ये इन्वॉल्व भी नहीं होता है, ना ये इन्वॉल्व होगा ना ही क्या होगा, रिलीज होगा। अगर हम यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड की बात करते हैं तो यहाँ पर भी कहा जाता है कि यहाँ पर भी कार्बन डाइऑक्साइड जो है क्या नहीं होता, मैंने कहा यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड के जो मॉलिक्यूल हैं वो रिलीज नहीं होते हैं। ना ही यहाँ पे ऑक्सीजन इन्वॉल्व हुआ, ना हमने यहाँ पे इस ग्लाइकोलाइसिस के प्रोसेस में कहा जाता है ना तो यहाँ पर क्या करते हैं, ना तो यहाँ पर हम ऑक्सीजन को यूज़ करते हैं, ना ही यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड क्या होता है, रिलीज होता है। तो ये भी एक इसका स्पेशल फीचर है ग्लाइकोलाइसिस का, ठीक है। अब देखिए, अब सीधे हम स्टार्ट करते हैं कि इस ग्लाइकोलाइसिस में जो बायोकेमिकल रिएक्शन होते हैं उसे हमें किस तरह से स्टडी करना है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये जो बायोकेमिकल, मैंने कहा जो जैव रासायनिक अभिक्रियाएं हमें यहाँ पे देखने को मिलती है वो बताने जा रहा हूँ। तो बायोकेमिकल रिएक्शन के बारे में पढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए बायोकेमिकल रिएक्शन होते कितने हैं, तो मैंने कहा यहाँ पे टेन टाइप्स के बायोकेमिकल रिएक्शन होते हैं। कितने, मैंने कहा यहाँ दस प्रकार के जैव रासायनिक अभिक्रियाएं आपको देखने को मिलेगी, मतलब टेन स्टेप में हमें ये ग्लाइकोलाइसिस संपन्न होता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। देखिए स्टार्ट करते हैं।
मैंने आपको बोला क्या, इसमें हमें बस स्टडी ये करना है इसके कंप्लीट साइकिल में कि किस तरह से वन मोल ऑफ ग्लूकोज से two mole of pyruvic acid बनता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे हम बात कर रहे हैं बेसिकली क्या लिया हमने, यहाँ पर लिया है, यहाँ पे हमने बात की वन मोल ऑफ ग्लूकोज की बात की। किसकी, मैंने कहा यहाँ पर हमने वन मोल ऑफ ग्लूकोज की बात की। यहाँ पे क्या हो गया, वन मोल ऑफ ग्लूकोज लिया। आप जानते हैं कि वन मोल ऑफ ग्लूकोज जो है उसमें नंबर ऑफ कार्बन कितने होते हैं, यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे नंबर ऑफ कार्बन है सिक्स कार्बन, कितना है, सिक्स कार्बन है। ये सिक्स कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड होता है ग्लूकोज, हेक्सोज शुगर भी इसे कहा जाता है, ठीक है। अब ये जो ग्लूकोज है ये किसमें कन्वर्जन शो करते हैं, देखिए ये जो ग्लूकोज है इस ग्लूकोज से किसका फॉर्मेशन होता है, मैंने कहा ग्लूकोज से यहाँ पे ग्लूकोज वन सिक्स फॉस्फेट का क्या होता है, मैंने कहा वन सिक्स। बेसिकली यहाँ पे आ, हम ये देखेंगे कि किस पर्टिकुलर एंजाइम के प्रेजेंस में होता है, एंजाइम के साथ साथ यहाँ पे कहाँ कहाँ किस पर्टिकुलर स्टेप में एटीपी का इन्वॉल्वमेंट होगा, कहाँ पर एटीपी यूज किया जाएगा, कहाँ पे एटीपी का फॉर्मेशन होगा, इस पर्टिकुलर सभी रिएक्शंस को हम पढ़ेंगे। लेकिन बेसिकली यहाँ पे कुछ एक एलिमेंट्री आइडिया हम पहले समझ लेते हैं ताकि इसके पर्टिकुलर हर रिएक्शन को हम फिंगर टिप्स पे याद कर पाएँ। तो मैंने आपको बोला वन मोल ग्लूकोज की पहले आपको बात करनी है, उसके बाद वन मोल ग्लूकोज से किसका फॉर्मेशन होने वाला है। मैंने कहा यहाँ पर जो है बेसिकली वन मोल ग्लूकोज से यहाँ पे मैंने लिखा ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट का फॉर्मेशन होता है, जिसे हम रिप्रेजेंट कैसे कर रहे हैं, मैंने कहा इसे हम शॉर्टकट रिप्रेजेंट करते हैं। मैंने कहा जी सिक्स पी लिख दिया इसको, क्या लिख दिया इसको, मैंने जी सिक्स पी लिख दिया है। इसके फुल फॉर्म की भी बात करेंगे। बेसिकली एक बार मैं स्केलेटल तैयार कर लूँ, इसका एक जो रेखीय पाथवे होता है उसको हम तैयार करने जा रहे हैं। तो मैंने कहा वन मोल ग्लूकोज से जी सिक्स पी बना, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बनता है, और ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से क्या बनता है, मैंने कहा यहाँ पर जी वन सिक्स पी बनता है। अब ये जी वन सिक्स पी क्या होता है हम इसकी बात करेंगे। अब बेसिकली इससे क्या बन जाएगा, इससे मैंने कहा यहाँ पर ग्लूकोज वन सिक्स फॉस्फेट से क्या बनता है, मैंने कहा यहाँ पर फ्रक्टोज बनता है, ठीक है। यहाँ पे हम बेसिकली बात करेंगे फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट की बात करेंगे। अब देखिए हम इसके एक्सपेंशन फॉर्म को यहाँ पे लिखने जा रहे हैं कि यहाँ पर बेसिकली बना क्या है। ये जो जी सिक्स पी आपको दिखाई दे रहा है जो कि वन मोल ऑफ ग्लूकोज से बनता है, तो बेसिकली इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट। क्या कहते हैं इसे, इसे कहा जाता है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट कहते हैं। तो यहाँ पे पहले ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बना, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से यहाँ पे मैंने किसका फॉर्मेशन बताया है, ग्लूकोज वन सिक्स फॉस्फेट का फॉर्मेशन बताया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मैंने बताया ग्लूकोज वन सिक्स फॉस्फेट को हम किस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, मैंने कहा इसको हम लिख सकते हैं कैसे, इसे हम लिख सकते हैं ग्लूकोज, बेसिकली क्या है ये glucose one six one six बिस फॉस्फेट कहा जाता है। क्या कहते हैं? ग्लूकोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट इसे कहते हैं। बिस क्यों बोला? क्योंकि यहाँ पे टू पोजीशन पे यहाँ पे फॉस्फेट ग्रुप लगा हुआ है। एक पोजीशन को हमने वन से रिप्रेजेंट किया, एक पोजीशन को हमने सिक्स से रिप्रेजेंट किया, ठीक है। और यहाँ पे जो बिस या फिर डाई यूज किया जाता है वो किसको रिप्रेजेंट करता है? यहाँ पे two position of the carbon को रिप्रेजेंट करता है, जिससे फॉस्फेट ग्रुप जो है जुड़ा हुआ होता है, ठीक है। अब देखिए इससे किसका फॉर्मेशन हुआ? इससे जो है फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट का फॉर्मेशन होता है। बेसिकली फ्रक्टोज, मैंने कहा फ्रक्टोज वन सिक्स फॉस्फेट का फॉर्मेशन हुआ। इसको क्या कहते हैं? इसे कहा जाता है, इसे मैंने कहा, इसे कहते हैं fructose one six one six bis phosphate कहते हैं। क्या कहते हैं? बिस फॉस्फेट कहते हैं। और ये देखेंगे कि ये कन्वर्जन किस एंजाइम के प्रेजेंस में होता है, बट उससे पहले मैंने आपको बताया कि कन्वर्जन करने वाले कौन कौन से कंपाउंड होते हैं, कौन कौन से कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होते हैं। तो मैंने कहा स्टार्टिंग से रिवाइज करते हैं। देखिए वन मोल ऑफ ग्लूकोज लिया, उससे ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बना। ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से ग्लूकोज वन सिक्स फॉस्फेट के फॉर्मेशन को बताया है, ठीक है। उसके बाद मैंने कहा ग्लूकोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट से फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है, ठीक है। अब देखिए हम बात करने वाले हैं कि आखिर ये जो रिएक्शन है वो किस पर्टिकुलर एंजाइम के प्रेजेंस में होता है। देखिए अगर हम वन मोल ऑफ ग्लूकोज का कन्वर्जन ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में बताएं, यहां पर जो एंजाइम होता है स्टूडेंट, इसे हम कहते हैं हेक्साकाइनेज। क्या कहते हैं इसे? इसे कहा जाता है हेक्साकाइनेज एंजाइम। लेकिन यहाँ पे केवल एंजाइम ही सफिशिएंट नहीं होता, एंजाइम के साथ साथ यहाँ पर एंजाइमेटिक जो एक्टिवेटर होते हैं, मतलब कुछ एक सक्रिय कारक होते हैं। और ये सक्रिय कारक के रूप में हमने किसका इस्तेमाल किया है? मैंने यहाँ पे मैग्नीशियम का इस्तेमाल किया है। किसका? मैंने कहा M G two plus ion को यहाँ पे एंजाइमेटिक एक्टिवेटर के तौर पर हम क्या करते हैं, समझ सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए one mole of glucose glucose six phosphate में कन्वर्जन शो कर रहा है in the presence of, in the presence of किसकी उपस्थिति में हो रहा है? मैंने कहा हेक्साकाइनेज। और यहाँ पे एंजाइमेटिक एक्टिवेटर कौन से हैं? मैंने कहा यहाँ पे मैग्नीशियम आयन होता है, ठीक है। अब ये ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से ग्लूकोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। तो ये बेसिकली इस फॉर्मेशन में हम कहते हैं कौन सा एंजाइम यहाँ पे इन्वॉल्व होता है। ये देखिए ये जो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट होता है और ग्लूकोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट होता है, ये दोनों एक दूसरे के आइसोमर्स होते हैं। क्या होते हैं? समावेवी होते हैं, आइसोमर्स होते हैं। और ये जो आइसोमर है, इसीलिए यहाँ पर जो एंजाइम इन्वॉल्व होता है इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं आइसोमरेज। क्या कहते हैं? आइसोमरेज कहते हैं। बेसिकली आइसोमरेज जो है एक एंजाइम की क्लास है जिसमें कौन सा रिएक्शन होता है, जिसमें ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट जो है is convert into the glucose one six bis phosphate, ठीक है। मैंने आपको ये एक्सप्लेन कर दिया कि यहाँ पे बिस क्या रिप्रेजेंट करता है, यहाँ पे नंबर ऑफ फॉस्फेट ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है जो कार्बन से यहाँ पे क्या है, जुड़े हुए हैं, टू पोजीशन है, उसको समझाने के लिए बिस या फिर डाई को हम यूज करेंगे, ठीक है। अब देखिए उसके बाद ग्लूकोज वन सिक्स बिसफॉस्फेट से मैंने बताया आपको कि फ्रक्टोज वन सिक्स बिसफॉस्फेट का फॉर्मेशन होता है, लेकिन ये किस एंजाइम के प्रेजेंस में होता है? मैंने कहा यहाँ पर जो एंजाइम होता है स्टूडेंट, बेसिकली इस एंजाइम को क्या कहते हैं? इसको कहा जाता है फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज। क्या कहते हैं इसे? फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज कहते हैं। कौन सा एंजाइम है यहाँ पे? मैंने कहा फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज एंजाइम के प्रेजेंस में glucose one six bisphosphate convert into the fructose one six bisphosphate. ठीक है, अब यहाँ पे ये कन्वर्जन हो गया। अब डायरेक्टली ही हम लीड करते हैं इसके बाद कि ये फ्रक्टोज वन सिक्स फॉस्फेट से किसका फॉर्मेशन होगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि इस पर्टिकुलर रिएक्शन में यहाँ पर कहाँ कहाँ एटीपी यूज किया जाता है। ठीक है, अब देखो हमने फर्स्ट स्टेप देखा जिसमें one mole of glucose change हो रहा था, किसमें? ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में चेंज हो रहा था। तो यहाँ पे देखिए इस स्टेप में क्या कहा जाता है कि इस स्टेप में हम जनरली एटीपी यूज करते हैं, एटीपी प्रोडक्शन की बात नहीं कर रहे हैं हम, यहाँ पे बेसिकली एटीपी यूज हो रहा है इसकी बात कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए यहाँ पर हमने क्या किया, एटीपी यूज किया, तो बेसिकली हमने यहाँ पे एटीपी वन मॉलिक्यूल एटीपी को हमने क्या किया, यूज किया। तो बेसिकली यहाँ पर आपको कन्वर्जन किस किस के प्रेजेंस में देखने को मिल रहा है, यहाँ पे हेक्साकाइनेज भी है, एंजाइमेटिक एक्टिवेटर मैग्नीशियम आयन भी है, और साथ साथ यहाँ पे एटीपी भी यूज किया। तो वन मोल ऑफ ग्लूकोज किसमें चेंज हो गया, मैंने कहा ये ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में चेंज हो गया। ठीक है, अब देखते हैं ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट जो है ग्लूकोज वन सिक्स बिसफॉस्फेट में चेंज हुआ, लेकिन यहाँ पे हमें एटीपी की आवश्यकता नहीं है। एटीपी की आवश्यकता कहां पर है, ये जो ग्लूकोज वन सिक्स बिसफॉस्फेट चेंज होता है फ्रक्टोज वन सिक्स बिसफॉस्फेट में, यहां पर भी जो है वन मॉलिक्यूल ऑफ एटीपी को हम यूज करते हैं। ठीक है, मैंने कहा यहां पर हमने क्या किया, वन मोल ऑफ एटीपी को अगेन यूज किया, और ये एटीपी किसमें कन्वर्ट हो रहा है, मैंने कहा एडीपी में हो रहा है। आप इतना जानते हैं कि एटीपी का मीनिंग होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। ठीक है, और यहाँ पे एडीपी का मीनिंग क्या होता है, एडीपी मतलब यहाँ पे कहते हैं एडिनोसिन डाइफॉस्फेट। ये एडीपी जो है इनऑर्गेनिक फॉस्फेट के साथ जुड़ करके किसका फॉर्मेशन करते हैं, मैंने कहा ये एटीपी या फिर एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट का फॉर्मेशन करते हैं। अब हम ये देखते हैं कि यहाँ पे फ्रक्टोज वन सिक्स बिसफॉस्फेट जो होता है वो किस तरह से कन्वर्ट होता है, इसके कन्वर्जन की बात करेंगे। लेकिन इससे पहले यहाँ पे बता दूं मैं आपको, मैंने आपको जब ये बताया था glucose is a six carbon containing compound, लेकिन अगर हम यहाँ पे जी सिक्स पी की बात करते हैं तो इसमें भी नंबर ऑफ कार्बन कितना होता है, सिक्स कार्बन होता है। ठीक है, लेकिन यहाँ पे जी वन सिक्स पी की बात करते हैं, यहाँ पर भी सिक्स कार्बन होता है। और इसके साथ साथ अगर हम यहाँ पे फ्रक्टोज वन सिक्स पी की बात करते हैं, ये भी सिक्स कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड ही होता है। लेकिन यहाँ पर क्या देखा जाएगा कि अब ये फ्रक्टोज वन सिक्स पी जो है इसका क्या होगा, मैंने कहा इसका क्लीवेज हो जाएगा। क्लीवेज का मतलब है, मैंने कहा इसका विदलन हो जाएगा। ये जो है बेसिकली सिक्स कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड है, तो ये आगे फर्दर ट्रू कंपाउंड में क्लीवेज को शो करते हैं।
विदलन को दर्शाते हैं। और यहाँ पे जैसे ही क्लीवेज हो जाएगा, विदलन हो जाएगा, तो ये सिक्स कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड जो है दो कंपाउंड का फॉर्मेशन करेंगे। दोनों ही कंपाउंड क्या होंगे, थ्री कार्बन कंटेनिंग, यानी तीन कार्बन को रखने वाले यौगिक होते हैं। और ये यौगिक कौन से होते हैं मैं इसके बारे में बताने वाला हूं। मैंने कहा ये जो फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट होता है इसका क्लीवेज होता है, और क्लीवेज जो है वो बेसिकली क्लीवेज जैसे ही होगा तो ये किस किस कंपाउंड का फॉर्मेशन करेंगे हम यहाँ पे ये देखते हैं। देखिए ये यहाँ पे जो है फर्स्ट ऑफ ऑल किसका फॉर्मेशन करता है, मैंने कहा यहाँ पे थ्री पी जी ए एल का फॉर्मेशन होता है। किसका, मैंने कहा थ्री पी जी ए एल का फॉर्मेशन होता है। थ्री पी जी ए एल के साथ साथ यहाँ पे एक और कंपाउंड बनता है थ्री कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हमने शॉर्टकट रिप्रेजेंट किया है डी एच ए पी। क्या बोला इसको, इसे बोला है डी एच ए पी। लेकिन हम यहां समझने की कोशिश करें कि आखिर ये किस एंजाइम के प्रेजेंस में, कौन से एंजाइम के उपस्थिति में ये जो कन्वर्जन है या ये फिर ये जो विदलन की प्रक्रिया आपको देखने को मिल रहा है वो संपन्न हो रहा है। देखिए फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट जो होता है इसका विदलन जिस एंजाइम के प्रेजेंस में होते हैं इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं एल्डोलेज। क्या कहते हैं इसे, इसे एल्डोलेज कहते हैं। एल्डोलेज एंजाइम के प्रेजेंस में फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट जो है थ्री पी जी एल बनाता है। लेकिन यहां पे थ्री पी जी एल क्या है, देखिए यहाँ पर जो थ्री पी जी एल होता है, आपको इसी ही सिस्टमेटिक ऑर्डर में वन बाय वन इन सारे स्टेप को क्या करना है, लर्न करना है, ठीक है। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, बेसिकली यहाँ पे थ्री पी जी एल की बात करें, थ्री पी जी एल क्या होता है, थ्री पी जी एल को कहते हैं थ्री फॉस्फो, यहाँ पे क्या कहते हैं इसको, मैंने कहा थ्री फॉस्फोग्लिसरेल्डिहाइड कहते हैं। क्या कहते हैं, ग्लिसरेल्डिहाइड कहा जाता है। क्या कहा जाता है, मैंने कहा यहाँ पे थ्री पी जी एल को क्या कहा जाता है, थ्री फॉस्फोग्लिसरेल्डिहाइड कहा जाता है। और ये जो यहाँ पे डी एच ए पी मैंने बताया है, डी एच ए पी क्या होता है, मैंने कहा डी एच ए पी यहाँ पे होता है डाईहाइड्रोक्सी, क्या कहते हैं इसे, मैंने कहा इसे कहा जाता है डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट। क्या कहते हैं इसे, डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट कहते हैं, एसीटोन फॉस्फेट कहा जाता है। अब मैं आपको बता दूं कि ये जो फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट था वाज अ सिक्स कार्बन कंपाउंड, ठीक है, सिक्स कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड। लेकिन इससे जो ये थ्री पी जी एल बना है इसमें नंबर ऑफ कार्बन कितना होता है, मैंने कहा यहां पर नंबर ऑफ कार्बन कितना होता है, थ्री कार्बन होता है। और ये जो डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट बनता है यहां पे नंबर ऑफ कार्बन कितना होता है, मैंने कहा यहां पर भी थ्री कार्बन होता है। ये भी क्या है, थ्री कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड है। लेकिन यहां पर एक स्पेशल रिएक्शन हमें देखने को मिलता है। ये रिएक्शन क्या है, देखिए ये जो थ्री पी जी एल है और ये जो डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट होता है स्टूडेंट, ये आपस में क्या हो सकते हैं? मैंने कहा ये आपस में इंटर कन्वर्ट हो सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो रिएक्शन होता है वो बाई डायरेक्शनल होता है, दोनों ही दिशाओं में ये संपन्न होते हैं, द्विदिशात्मक प्रकार के रासायनिक अभिक्रिया यहाँ पे देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर कौन सा एंजाइम होगा जिसके प्रेजेंस में थ्री पी जी ए एल और ये जो डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट है वो आपस में इंटर कन्वर्जन शो करते हैं। यहां पर देखिए, यहां जो एंजाइम होगा इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है ट्रायोज आइसोमरेज। क्या कहते हैं इसे? ट्रायोज आइसोमरेज कहा जाता है। और ये जो ट्रायोज आइसोमरेज एंजाइम होता है, इसी आइसोमरेज एंजाइम के प्रेजेंस में थ्री फॉस्फोग्लिसरेल्डिहाइड जो हैं वो कन्वर्ट होते हैं डीएचएपी में, और ये जो डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट होता है वो अगेन कन्वर्ट हो सकते हैं थ्री फॉस्फोग्लिसरेल्डिहाइड में, ठीक है। हमने यहाँ पे ये कुछ एक बेसिक रिएक्शन की बात कर ली है। स्टेप को आगे बढ़ाते हैं कि आखिर यहाँ पे थ्री पी जी एल से क्या बनेगा, उसके बाद एक अगेन यहाँ पे क्या करते हैं, स्केलेटल तैयार करते हैं रिएक्शन का, जो भी यहाँ पे रिएक्शन होता हुआ दिखाई देगा। देखिए अब क्या होने वाला है, मैंने कहा यहाँ पर थ्री पी जी एल से क्या होता है, थ्री पी जी एल से यहाँ पर क्या होता है, इस पर्टिकुलर प्रोसेस में यहाँ पर क्या ऐड हो जाएगा, मैंने कहा यहाँ पर जैसे ही क्या ऐड हो जाता है, बेसिकली यहाँ पे कोई भी एक फॉस्फोरिक एसिड या फिर फॉस्फेट ग्रुप को क्या कर दिया मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया। तो जैसे ही यहाँ पे जो है एक फॉस्फेट ग्रुप यहाँ पे ऐड हो जाएगा तो ये जो थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड है वो मोनो कंडीशन में है, यहाँ पे फॉस्फोरिक जो एसिड है या फॉस्फेट ग्रुप सिंगल होता है। लेकिन जैसे ही वन मोर फॉस्फेट ग्रुप को मैंने ऐड कर दिया, ये जो फॉस्फोरिक एसिड है इसी के आयनाइजेशन से P O four three minus जो है, जिसे हम फॉस्फेट ग्रुप कहते हैं, वो क्या होता है, रिलीज होता है, ठीक है। अब देखिए इससे क्या होगा, इससे क्या होगा, बेसिकली यहाँ पे one three P G A L का क्या हो जाएगा, फॉर्मेशन होगा। किसका, मैंने कहा one three P G L का फॉर्मेशन होगा। और ये जो one three P G L है इससे किसका फॉर्मेशन होगा हम ये देख लेते हैं। वन थ्री पी जी एल क्या है मैं आपको बताऊंगा। पहले अब हम क्या करते हैं, एक स्केलेटल तैयार करते हैं इसके शॉर्टकट फॉर्म के साथ। देखिए वन थ्री पी जी एल से किसका फॉर्मेशन होगा, वन थ्री पी जी एल से यहाँ पे वन थ्री पी जी ए का फॉर्मेशन होगा। क्या होगा, मैंने कहा वन थ्री पी जी एल से यहाँ पे वन थ्री पी जी ए का फॉर्मेशन होगा। और ये जो वन थ्री पी जी ए है आगे कन्वर्ट हो जाते हैं किसमें, ये थ्री पी जी ए में कन्वर्ट हो जाते हैं। किसमें, थ्री पी जी ए में कन्वर्ट होते हैं। ये जो थ्री पी जी ए होता है अगेन किसमें कन्वर्ट होता है, मैंने कहा टू पी जी ए में कन्वर्ट हो जाता है। और ये जो टू पी जी ए है वो किसमें कन्वर्ट होगा, मैंने कहा ये टू पी ई पी ए में कन्वर्ट होता है। आपको ऐसे ही पहले शॉर्टकट फॉर्म को लर्न करना है, उसके बाद इसके एक्सपेंशन फॉर्म को लर्न करना है। अब देखिए टू पी ए पी ए से क्या होगा, फाइनली हमें यहाँ पर क्या मिल जाएगा, मैंने कहा फाइनली हमें यहाँ पे two mole of pyruvic acid मिल जाएगा। क्या मिलेगा यहाँ पे, two mole of pyruvic acid यहाँ पे हमें फाइनली मिल जाएगा। लेकिन यहाँ तक पहुँचने के लिए इतने सारे केमिकल रिएक्शंस हैं, हमें बेसिकली क्या है समझना है। अब देखते हैं वन बाय वन इन सभी को डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। देखिए मैंने आपको बताया कि थ्री पी जी एल में जैसे ही हमने यहाँ पे एक फॉस्फोरिक एसिड को ऐड कर दिया, देखिए यहाँ पर फॉस्फोरिक एसिड से बेसिकली क्या मिलेगा आपको देखने को मिलेगा, ये आयनाइज होकर के थ्री एच प्लस के साथ साथ यहाँ पे P O four three minus बनाते हैं, और ये जो P O four three minus होता है यही क्या होता है, ये फॉस्फेट ग्रुप होता है। अब देखिए यहाँ पे थ्री पी जी एल से वन थ्री पी जी एल बना। अब ये यहाँ पर किसी भी तरह का कोई भी यहाँ पे एंजाइम की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। मैं अगेन रिपीट कर दूं, इस पर्टिकुलर रिएक्शन में जब three P G L one three P G L में कन्वर्ट होगा तो there is a no requirement of any enzyme, ये नॉन एंजाइमेटिक रिएक्शन होता है। क्या होता है ये, मैंने कहा ये नॉन एंजाइमेटिक रिएक्शन होता है। लेकिन पहले हम ये डिसाइड कर लेते हैं कि वन थ्री पी जी एल होता क्या है, इसे क्या कहा जाए, इसे कहा जाता है वन थ्री बिस। क्या कहते हैं इसे, इसे कहते हैं वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरेल्डिहाइड। क्या कहते हैं, फॉस्फोग्लिसरेल्डिहाइड कहते हैं, ग्लिसरेल्डिहाइड कहा जाता है। ठीक है, अब देखिए, अब हम यहाँ पे समझने की कोशिश करें कि इसके बाद कौन सा स्टेप हमें देखने को मिलेगा। वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरेल्डिहाइड जो है इसके फॉर्मेशन के बाद यहाँ पे वन थ्री पीजीए बन रहा है। अब ये वन थ्री पीजीए क्या होता है, वन थ्री पीजीए को हम कह सकते हैं, इसे कहते हैं वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। क्या कहते हैं इसे, इसे कहते हैं वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। क्या कहेंगे, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड कहा जाता है। लेकिन यहां पर यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये जो पीजीए है इसे फॉस्फोग्लिसरिक एसिड तो कहते हैं, लेकिन साथ-साथ यहाँ पे आपको किसी-किसी बुक में इसी को क्या लिखा मिलता है, इसी को लिखा मिलेगा आपको, इसी को कहते हैं, या तो हम कह सकते हैं इसको फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, या फिर इसे कहा जाता है फॉस्फोग्लिसरेट। क्या कहते हैं इसे, फॉस्फोग्लिसरेट भी कहा जाता है। ठीक है, तो इसी को हम क्या कह सकते हैं, इसको हम यहाँ पे लिख देते हैं। मैंने कहा इसी पर्टिकुलर केमिकल रिएक्शन को या फिर इसी कंपाउंड के नेम को हम लिख सकते हैं यहाँ पे वन थ्री डाईफॉस्फो। क्या लिख सकते हैं, वन थ्री डाईफॉस्फो। मैंने कहा डाईफॉस्फोग्लिसरेट भी लिख सकते हैं। ठीक है, ग्लिसरेट भी लिख सकते हैं। इन केमिकल कंपाउंड के जो नेमिंग का जो फिनोमिना होता है, तरीका होता है, उसमें क्या होता है कि ये जो आपको एक दिख रहा है, ठीक है, यहाँ पर जो आपको इसमें फॉस्फोग्लिसरेट।
एसिड में ये इक एसिड दिख रहा है, इक एसिड को रिमूव करके इसमें हम क्या लगा सकते हैं, इसमें सफिक्स के तौर पे, अनुलग्न के तौर पे यहाँ पे हम एट भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये दोनों ही केमिकल नेम क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। अब देखिए यहाँ पे अगेन हम यहाँ पे एंजाइम की बात करते हैं कि बेसिकली यहाँ पे कन्वर्जन किसके प्रेजेंस में होता है। अगर हम इस पर्टिकुलर प्रोसेस की बात करें, मैंने कहा अगर इस पर्टिकुलर प्रोसेस की बात करें जिसमें थ्री पी जी ए एल जो है वन थ्री पी जी एल में चेंज होता है, तो मैंने कहा ये किस तरह का रिएक्शन है, यहाँ पर कोई भी एंजाइम इन्वॉल्व नहीं होता है। मैंने कहा अगर यहाँ पे कोई भी एंजाइम इन्वॉल्व नहीं है तो हम इसको क्या कह सकते हैं, इसको हम कह सकते हैं नॉन एंजाइमेटिक रिएक्शन। क्या कह सकते हैं, इसे हम कह सकते हैं नॉन एंजाइमेटिक रिएक्शन कहा जा सकता है, ठीक है। लेकिन अब हम देखते हैं कि यहां पर कौन सा एंजाइम जो है इन्वॉल्व होगा जब वन थ्री पी जी एल जो है वो वन थ्री पी जी ए का क्या करते हैं, फॉर्मेशन करते हैं। देखिए यहां जो एंजाइम होता है बेसिकली इसे हम कहते हैं डीहाइड्रोजिनेज। क्या कहते हैं, डीहाइड्रोजिनेज कहा जाता है। यहां पर कौन सा एंजाइम होगा, डीहाइड्रोजिनेज एंजाइम होगा, ठीक है। और देखिए जब वन थ्री पीजीए मतलब वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरिक एसिड या वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरेट जो है बेसिकली जब किसमें चेंज हो जाएगा, थ्री पीजीए में चेंज हो जाएगा, तो यहाँ जो एंजाइम होता है ये कौन सा होता है, मैं बता दूं यहाँ पर पर्टिकुलर इस केस में जो एंजाइम होता है इसे हम कहते हैं पीजीए काइनेज। कौन सा एंजाइम होता है, यहाँ पे होता है पीजीए काइनेज। और ये जो थ्री पीजीए है वो टू पीजीए का फॉर्मेशन करेगा, तो यहाँ पर जो एंजाइम होता है ये दोनों ही, ये अगेन ये दोनों क्या होते हैं, एक दूसरे के साथ आइसोमर होते हैं, मतलब एक दूसरे के समावयवी होते हैं। तो यहाँ जो एंजाइम होगा उसे क्या कहेंगे, यहाँ पे होता है आइसोमरेज। क्या होता है, आइसोमरेज एंजाइम होता है, ठीक है। हमने यहाँ पे एंजाइम की बात की, अब देखते हैं पर्टिकुलर इसका केमिकल नेम को हम किस तरह से रिप्रेजेंट करें। जिस तरह से मैंने वन थ्री पीजीए के बारे में लिखा, आप जानते हैं पीजीए को ही क्या कहते हैं, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड कहते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है जैसे ही पीजीए काइनेज एंजाइम वर्क करता है तो यहाँ पे हम इसको क्या कहेंगे, ये बिस कंडीशन था। मैंने कहा ये क्या था, बिस कंडीशन था, मतलब यहाँ पे फॉस्फोरिक जो है ग्रुप यहाँ पे दो थे, लेकिन यहाँ पर पीजीए काइनेज ने वर्क किया, यहाँ पे कितना है, सिंगल फॉस्फोरिक ग्रुप है, तो हम क्या कहेंगे इसको, इसे हम कहेंगे थ्री फॉस्फो, क्या कहेंगे इसे, थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। क्या कहेंगे इसे, थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड कहा जाता है, ठीक है। ये देखिए थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड या फिर थ्री फॉस्फोग्लिसरेट कह सकते हैं, ठीक है। अब देखिए इसी कंडीशन में मैंने कहा थ्री पीजीए से टू पीजीए बना आइसोमरेज एंजाइम के प्रेजेंस में, लेकिन यहां पर इसका केमिकल नेम क्या होता है, अगेन इसको हम क्या कह सकते हैं, इसको हम कह सकते हैं थ्री फॉस्फो ग्लिसरिक एसिड। क्या कह सकते हैं? ग्लिसरिक एसिड, या फिर हम कह सकते हैं इसे ग्लिसरेट, ठीक है। इसका फॉर्मेशन हो गया। लेकिन यहाँ पे टू पीईपीए क्या रिप्रेजेंट करता है? यहाँ पे टू पीईपीए जो है रिप्रेजेंट करता है क्या? इसका मीनिंग होता है टू फॉस्फोइनोल। क्या मीनिंग होता है? इसका मीनिंग होता है टू फॉस्फोइनोल पायरुविक एसिड। क्या कहते हैं इसे? टू इनोल पायरुविक एसिड, या फिर अगर इक एसिड को हटा करके सफिक्स के तौर पे क्या लगा दिया जाए, मैंने कहा पायरुवेट भी लगा सकते हैं यहाँ पर। और लास्ट में किसका फॉर्मेशन हो रहा है? Two mole of pyruvic acid का फॉर्मेशन हो रहा है। हम अगेन एंजाइम पर ही आएंगे कि आखिर किस एंजाइम के प्रेजेंस में ये जो टू पीजीए है वो टू पीएपीए का क्या कर रहे हैं, फॉर्मेशन कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर जो एंजाइम होता है जो टू पीजीए को कन्वर्ट करता है टू फॉस्फोइनोल पायरुविक एसिड में, इस एंजाइम को कहते हैं इनोलेज एंजाइम। क्या कहते हैं इसे? इसे कहते हैं इनोलेज एंजाइम कहा जाता है। और देखिए यहाँ पे टू फॉस्फोइनोल पायरुविक एसिड से फाइनली हमें क्या मिल रहा है, two mole of pyruvic acid मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो एंजाइम वर्क करता है ये क्या होता है, मैंने कहा यहाँ पर वर्क करने वाले एंजाइम को कहते हैं पायरुवेट काइनेज कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? इसे कहा जाता है पायरुवेट काइनेज। लेकिन केवल यही एंजाइम सफिशिएंट नहीं होता, मैंने कहा इस एंजाइम के साथ साथ there is a requirement of the enzymatic activator, मतलब यहाँ पे सक्रिय कारक की भी क्या होती है, आवश्यकता होती है। मैंने कहा यहाँ पे सक्रिय कारक के तौर पे एक तो पोटेशियम आयन होते हैं और एक क्या होते हैं, मैंने कहा मैग्नीशियम आयन होते हैं, ठीक है। मैंने कहा ये बेसिक प्रोसेस आपको देखने को मिला, लेकिन इस पर्टिकुलर कन्वर्जन को तो हमने स्टडी कर लिया, लेकिन यहां पर अब हम ये देखेंगे कि किस प्रोसेस में यहां पे एटीपी का फॉर्मेशन होता है। लेकिन उससे पहले इस ये जो पूरा कंप्लीट हमने साइकिल बनाया है GLYCOLYSIS का, इसके बारे में मैं आपको ये बता दूं कि ये जो कंप्लीट साइकिल है उसको हम टू स्टेजेस या टू फेजेस में क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। मैंने कहा कंप्लीट साइकिल को हम टू फेजेस में डिवाइड कर सकते हैं, और ये फेजेस कौन से हैं हम ये देखते हैं। देखिए यहाँ से लेकर के और यहाँ तक जो भी कन्वर्जन आपको शो होता हुआ दिख रहा है, ये जो बायोकेमिकल रिएक्शन है जो इंटर कन्वर्जन को शो कर रहे हैं, कहाँ से, वन मोल ग्लूकोज से लेकर के और फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट तक, इस स्टेज को हम कहते हैं फर्स्ट स्टेज। क्या कहते हैं इसे? इसे कहा जाता है फर्स्ट स्टेज। फर्स्ट स्टेज में होता क्या है, मैंने कहा बेसिक इस स्टेज को और क्या कह सकते हैं, इसको कहते हैं इन्वेस्टमेंट फेज, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने कहा इसे क्या कहते हैं, इसे इन्वेस्टमेंट फेज कहते हैं। इन्वेस्टमेंट मतलब इन्वेस्ट करने का मतलब क्या होता है, इन्वेस्ट करने का मतलब होता है खर्च करना, और खर्च मतलब इन्वेस्ट कर किसका रहे हैं हम, यहाँ पे मैंने कहा एटीपी बनते नहीं है। इस पर्टिकुलर यहां से लेकर के यहां तक के रिएक्शन में आपको दिख रहा है कि एटीपी का फॉर्मेशन नहीं हुआ है, एटीपी को हमने इन्वेस्ट किया है, एटीपी को खर्च किया है, एटीपी को यूज किया है, ठीक है। अब देखिए इसी स्टेज को फर्स्ट स्टेज बोला या इन्वेस्टमेंट फेज बोला, और इसी इन्वेस्टमेंट फेज को क्या कहते हैं, इसी इन्वेस्टमेंट फेज को हिंदी में कहा जाता है क्या, सक्रियकरण की अवस्था भी कहते हैं, या इसे एक्टिवेशन फेज भी कहा जाता है। क्या कहते हैं इसे, इसे एक्टिवेशन फेज भी कहा जाता है। कौन सा फेज, मैंने कहा इसे एक्टिवेशन फेज भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये फर्स्ट फेज हो गया, लेकिन अब हम सेकेंड फेज की बात करते हैं। सेकेंड फेज की बात करते हैं। देखिए यहां से लेकर के और यहां तक का जो पूरा कंप्लीट फेज होता है, ठीक है, यहां पे टू फेजेस में डिवाइड कर दिया हमने, यहां तक की बात कर ली है। ये क्या था, मैंने कहा ये इन्वेस्टमेंट फेज था, ठीक है। और यहां से लेकर के यहां तक का जो भी फेज आपको दिख रहा है, मतलब थ्री पीजीएल से लेकर के two mole of the pyruvic acid की फॉर्मेशन तक, ये कौन सा स्टेज होता है, मैंने कहा ये सेकेंड स्टेज होता है। कौन सा स्टेज, ये सेकेंड स्टेज द्वितीय प्रावस्था है। इसको क्या कहा जाता है, इसको इन्वेस्टमेंट फेज नहीं बोलेंगे, इसको बोलेंगे पे ऑफ फेज। क्या कहेंगे इसे, मैंने कहा पे ऑफ फेज मिलेंगे। मतलब ये जो हम एटीपी को इन्वेस्ट कर रहे थे तो इस एटीपी से और किस कितने एटीपी का गेन होगा। यहां तो एटीपी यूज कर रहे थे, लेकिन इस स्टेज में, सेकेंड स्टेज में हमें एटीपी यूज नहीं करना होता है। उस यूज किए हुए एटीपी से, उस इन्वेस्ट किए हुए एटीपी से हमें यहाँ पे न्यू एटीपी का फॉर्मेशन होगा। फॉर्मेशन मतलब हमें एटीपी गेन होंगे, हमें एटीपी प्राप्त होंगे, हमें यूज नहीं करना होगा, ठीक है। इसीलिए इसे क्या कहते हैं, यहाँ पे बेसिकली इसको कहते हैं पे ऑफ फेज कहते हैं। और यहाँ पे एटीपी का प्रोडक्शन होता है, यूज नहीं होता, प्रोडक्शन होता है, इसीलिए इसी को कहते हैं क्या, इसी स्टेज को हम कहते हैं एनर्जी प्रोडक्शन फेज कहते हैं। क्या कहते हैं इसे, मैंने कहा इसे कहा जाता है एनर्जी प्रोडक्शन फेज, ठीक है। यहाँ पे एनर्जी क्या होते हैं, उसका प्रोडक्शन होता है, इसीलिए इसे एनर्जी प्रोडक्शन फेज भी कहा जाता है, ठीक है। मैंने कंप्लीट GLYCOLYSIS को टू फेजेस में यहाँ पे स्टडी करके आपको बताया, एक था इन्वेस्टमेंट फेज और एक क्या था, पे ऑफ फेज। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि इन्वेस्टमेंट फेज में एटीपी को हमें खर्च करना है, इन्वेस्ट करना है, लेकिन ये जो पे ऑफ फेज होता है इसमें आपको एटीपी को क्या करना है, यूज करता हुआ नहीं बताना है। यहाँ पे एटीपी हमें मिलेंगे, एटीपी का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। अब देखते हैं, यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं। देखिए अगेन यहां पर मैं बताऊंगा कि कैसे कैसे किस स्टेप में आखिर यहां पर एटीपी का फॉर्मेशन होता है और किस स्टेप में यहां पे NADH2 का क्या होगा, फॉर्मेशन होगा। अब देखिए यहां पर हम किसकी बात करने वाले हैं। यहां पर इस प्रोसेस की अगर बात करते हैं स्टूडेंट, जिसमें वन थ्री पीजीएल से वन थ्री पीजीए का फॉर्मेशन आपको दिखाई दे रहा है। इस फेज में क्या होता है मैं आपको बता दूं, इस फेज में क्या होगा, इस फेज में बेसिकली टू एन ए डी जो होता है, टू एन ए डी प्लस जो होता है, बेसिकली इससे हमें क्या मिलेगा, इससे हमें two N A D H two का क्या हो जाता है, फॉर्मेशन होता है। मैं आपको यहाँ पे कंफर्म क्लियरली बताऊंगा कि आखिर ये टू एन ए डी एच टू से कितने एटीपी मिलते हैं, बस लेकिन आप यहाँ पे ये समझ लें कि इससे भी हमें एटीपी मिलता है, ठीक है। यहाँ पर हम जब एटीपी कैलकुलेशन हम ग्लाइकोलाइसिस का पढ़ेंगे वहां पर मैं आपको बताऊंगा कि वन मोल ऑफ NADH2 से कितने एटीपी मिलते हैं। लेकिन यहाँ पे बस आप इतना समझ लें कि जब one three P G A L one three P G A में कन्वर्ट हो रहा होता है तो यहाँ पे टू एन ए डी से हमें कितने एन ए डी एच टू मिलते हैं, मैंने कहा यहाँ पे टू N A D H two मिलते हैं। अब देखते हैं यहाँ पे एटीपी का फॉर्मेशन कहाँ होता है। देखिए एटीपी का फॉर्मेशन होगा, ये जो वन थ्री पीजीए है, वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरिक एसिड है, इससे थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड का फॉर्मेशन हो रहा है। इस पर्टिकुलर स्टेज में देखिए, इस पर्टिकुलर स्टेज में जहां पे हमने पीजीए काइनेज एंजाइम को यूज किया है, ठीक है, इसके प्रेजेंस में अगेन यहां पे क्या होता है, मैंने कहा यहां पर two A D P plus two inorganic phosphate से कितने एटीपी मिलेंगे, मैंने कहा यहाँ पे टू एटीपी का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। लेकिन आप देख रहे हैं यहाँ पे टू एटीपी का फॉर्मेशन हो रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ था, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एटीपी को हमने यूज किया है और यहाँ पे एटीपी बाद में है, मतलब एटीपी का क्या हुआ है, फॉर्मेशन हुआ है। अब देखिए एक और जगह यहाँ पे एटीपी का फॉर्मेशन होता है, वो कौन सा होता है, मैंने कहा ये वाला स्टेज होता है, ठीक है। ये जो टू फॉस्फोइनोल पायरुविक एसिड है से जैसे ही हमें यहाँ पे two mole of pyruvic acid मिलेगा, यहाँ पर भी क्या होता है स्टूडेंट, बेसिकली यहाँ पर भी क्या देखने को मिलेगा, यहाँ पर भी टू एडीपी जो होता है, two A D P plus two I P, मैंने मैंने कहा ये जो एडिनोसिन डाइफॉस्फेट होता है वो two molecule of inorganic phosphate से जुड़ते हैं और यहाँ पर भी किसका फॉर्मेशन होगा, मैंने कहा यहाँ पर टू एटीपी का क्या होगा, फॉर्मेशन होगा। किसका हुआ फॉर्मेशन, मैंने कहा यहाँ पर टू एटीपी का फॉर्मेशन हुआ, ठीक है। हमने यहाँ पर ये देखा कि इस पर्टिकुलर सेकेंड स्टेज में किस तरह से यहाँ पे एटीपी का फॉर्मेशन हो रहा है। लेकिन यहाँ पे लास्ट पॉइंट जो मैं डिस्कस करने वाला हूँ ये क्या है, देखिए मैं लास्ट पॉइंट बताने वाला हूँ कि बेसिकली अगर हम किसकी बात करें, बेसिकली हम यहाँ पे नंबर ऑफ कार्बन की बात करने वाले हैं। मैंने इस यहाँ इस फर्स्ट स्टेज में सभी कंपाउंड की बात की कि वो सभी सिक्स कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड थे, मतलब ऐसे कंपाउंड जिसमें नंबर ऑफ कार्बन कितने थे, मैंने कहा सिक्स कार्बन थे। अब हम इस पर्टिकुलर जो भी कंपाउंड का फॉर्मेशन यहां पर हुआ है, ठीक है, इस पर्टिकुलर कंपाउंड की बात करते हैं।
कि यहाँ पे ये कितने कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड होते हैं। यहाँ देखिए ये three P G L three carbon containing compound है, यहाँ पे dihydroxy acetone phosphate three carbon containing compound है। यहाँ पे ये स्टडी करें वन थ्री पीजीएल, यहाँ पे जो वन थ्री पीजीएल होता है उसमें कितने कार्बन होते हैं, मैंने कहा वन थ्री पीजीएल में भी थ्री कार्बन होते हैं। कितना? थ्री कार्बन। ये भी थ्री कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे वन थ्री पीजीए की बात करें, मैंने कहा ये भी, इसमें भी कितने कार्बन होते हैं, थ्री कार्बन होते हैं। ये देखिए यहाँ पे थ्री पीजीए की बात करें, इसमें कितने कार्बन होते हैं, मैंने कहा ये भी थ्री कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड है। ये टू पीजीए भी थ्री कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड है। ये टू पीएपीए भी क्या है, थ्री कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड है। और आप इतना तो जानते ही, हमने यहाँ पे स्टडी किया है, ये बेसिकली कहाँ पे, मैंने कहा बेसिकली ये जो पायरुविक एसिड होता है इसमें कितने कार्बन होते हैं, मैंने कहा थ्री कार्बन होते हैं, ठीक है। यहाँ पर भी इस पायरुविक एसिड में भी कितने कार्बन हैं, थ्री कार्बन होते हैं। लेकिन हालांकि ये टू मोल है तो टू मोल के लिए थ्री कार्बन है, तो बेसिकली यहाँ पे हम कहेंगे कि यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करना होगा, टू मोल के लिए वहां पे सिक्स कार्बन होंगे और वन मोल के लिए कितने कार्बन होंगे, यहाँ पे थ्री कार्बन होंगे, ठीक है। हम इन सभी प्रोसेस को one more time again revise करने वाले हैं ताकि आपको एक भी स्टेप में क्या ना हो, प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। यहाँ पे वन मोर टाइम हम इन सभी प्रोसेस को रिवाइज करने वाले हैं। देखिए मैंने आपको स्टार्टिंग में क्या बताया, मैंने आपको बताया कि ये जो ग्लाइकोलाइसिस होता है इसका मीनिंग क्या होता है। देखिए ये जो ग्लाइकोलाइसिस है इसका मीनिंग मैंने पहले आपको बताया कि ग्लाइको जो है रिप्रेजेंट करता है ग्लूकोज को, ठीक है। यहाँ पे बेसिकली और लाइसिस जो है क्या रिप्रेजेंट करता है, ब्रेकडाउन को, मतलब टूटना, मतलब ग्लूकोज जो है उसका ब्रेकडाउन होगा, मतलब वन मोल ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होगा किसमें, मैंने कहा टू मोल पायरुविक एसिड में। और बोला कि ये जो ग्लूकोज है वो सिक्स कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड है, लेकिन पायरुविक एसिड में कितने कार्बन होते हैं, वन मोल पायरुविक एसिड में थ्री कार्बन होते हैं। तो यहाँ पे टू मोल के लिए यहाँ पे टू से क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। मैंने कह दिया इसमें सिक्स कार्बन है, ठीक है। और अगर हम यहाँ पे ग्लाइकोलाइसिस के हम बात करें कि ग्लाइकोलाइसिस का साइट क्या होता है, मैंने आपको समझाया कि ग्लाइकोलाइसिस साइटोप्लाज्म में होता है, ठीक है। एक बार और रिवाइज करने वाला हूं कि ये पूरे प्रोसीजर में हमने क्या क्या पढ़ा। अब देखिए हमने कहा ये कॉमन पाथवे होता है, कॉमन पाथवे तो है, उभयनिष्ठ मार्ग तो होता है, लेकिन यहां पर हम ये कहते हैं कि ये एरोबिक कंडीशन में भी होता है, एन एरोबिक कंडीशन में भी होता है, ठीक है। यहाँ पे मतलब ये प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में भी होता है, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में भी होता है। इन दोनों ही वायवीय और अवायवीय शोषण का जो है इसे क्या करते हैं, उभयनिष्ठ मार्ग माना जाता है, ठीक है। अब देखिए हम इसे क्या कहते हैं, ईएमपी पाथवे भी कहते हैं। ईएमपी मतलब तीन साइंटिस्ट के बारे में मैं आपको बताया, वो कौन कौन से थे, ये थे एम्बडन, एक थे मेयरहॉफ और एक का नाम क्या था, पारनास था। क्या नाम था, पारनास था। अब देखिए यहां पर मैंने बताया एक और नोट पॉइंट जो कि क्या है, मैंने आपको यहां पे बताया कि अगर हम यहां पे ऑक्सीजन के इन्वॉल्वमेंट की बात करते हैं कि क्या इस प्रोसीजर में ऑक्सीजन को हमने उपयोग में लिया, तो यहाँ पे देखा हमने कि यहाँ पे ऑक्सीजन इन्वॉल्व एक भी स्टेप में नहीं हुआ। कार्बन डाइऑक्साइड के रिलीज की बात करते हैं तो एक भी पर्टिकुलर बायोकेमिकल रिएक्शन के कन्वर्जन में यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड का एक भी अणु मुक्त नहीं हुआ है, रिलीज नहीं हुआ है, ठीक है। मतलब there is no involvement of the oxygen, no relaxation या release of the carbon dioxide in the process of glycolysis. अब हमने कहा कि ये जो बायोकेमिकल रिएक्शन होते हैं वो टेन स्टेप में होते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पे वन मोल ऑफ ग्लूकोज से सीधे मैंने two mole of pyruvic acid का फॉर्मेशन टेन स्टेप में बताया है। वन बाय वन इन सभी स्टेप के बारे में हम स्टडी करते हैं। देखिए मैंने कहा वन मोल ऑफ ग्लूकोज की बात करें तो one mole of glucose in the presence of hexokinase enzyme as well as the magnesium ion activator जो होता है उसके प्रेजेंस में ये ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट हो रहे हैं। लेकिन यहाँ पे हमने एटीपी को क्या किया, यूज किया, वन मॉलिक्यूल ऑफ एटीपी को हमने यूज किया। अब ये ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट जो है in the presence of isomerase enzyme ये किसमें चेंज हो गया, मैंने कहा ये जो है ग्लूकोज वन सिक्स फॉस्फेट में क्या हो गए, चेंज हो गए। अब ये वन सिक्स बिस फॉस्फेट जो है in the presence of phosphofructokinase enzyme and as well as the use of ATP, this particular glucose one six bis phosphate convert into the fructose one six bis phosphate, ठीक है। अब यहाँ पे फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट जो होता है in the presence of aldolase enzyme cleavage show करता है, विदलन हो जाता है। मतलब it is a six carbon containing compound, लेकिन विदलन के बाद, क्लीवेज के बाद ये दोनों थ्री कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड में क्या हो जाएंगे, कन्वर्ट हो जाएंगे। मैंने बोला ये थ्री पीजीएल का फॉर्मेशन करते हैं और डीएचएपी मतलब डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट का क्या करते हैं, फॉर्मेशन करते हैं। लेकिन मैंने आपको स्पेशल पॉइंट यहां पे ये बताया कि these particular two compound which are form after the cleavage from fructose one six bis phosphate, these are inter convert show करते हैं। बेसिकली ये क्या हो सकते हैं, ये बाई डायरेक्शनल जो होते हैं और ये द्विदिशात्मक प्रकृति के होते हैं, इंटर कन्वर्जन शो करते हैं, इंटर कन्वर्ट हो सकते हैं। लेकिन यहां पर किस एंजाइम के प्रेजेंस में ये इंटर कन्वर्जन को शो करते हैं, मैंने कहा ट्रायोज आइसोमरेज एंजाइम के प्रेजेंस में। लेकिन हम अगर थ्री पीजीएल से वन थ्री पीजीएल के कन्वर्जन की बात करें, मतलब थ्री फॉस्फोग्लिसरेट जो होता है या फिर थ्री फॉस्फोग्लिसरेल्डिहाइड, ये अगर वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरेल्डिहाइड में चेंज होता है तो मैंने कहा कि इस पर्टिकुलर रिएक्शन में हमें किसी भी एंजाइम को यूज नहीं किया। क्यों? क्योंकि ये एक सिंगल ऐसा पर्टिकुलर प्रोसेस होता है ग्लाइकोलाइसिस का जिसमें किसी भी तरह के कोई एंजाइम के इन्वॉल्वमेंट की बात नहीं करेंगे, मतलब ये नॉन एंजाइमेटिक रिएक्शन होता है। कौन? मैंने कहा जब थ्री जो है वन थ्री पीजीएल में कन्वर्ट होगा। अब ये पीजीएल भी three, three carbon containing compound है, यहाँ पे थ्री पीजीएल भी थ्री कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे वन थ्री पीजीएल की। वन थ्री पीजीएल जो है वो डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम के प्रेजेंस में वन थ्री पीजीए में मतलब फॉस्फोग्लिसरिक एसिड या फिर फॉस्फोग्लिसरेट में क्या हो रहे हैं, चेंज हो रहे हैं। लेकिन यहां पर आपको स्पेशल पॉइंट क्या देखने को मिला कि यहीं पर हमें टू मॉलिक्यूल ऑफ NADH2 का क्या हो गया, फॉर्मेशन हो गया, ठीक है। उसके बाद जैसे ही ये वन थ्री पीजीए से यहाँ पे थ्री पीजीए का फॉर्मेशन होता है, यहाँ पर टू एटीपी का फॉर्मेशन हुआ, ठीक है। यहाँ पे टू एटीपी का क्या हुआ है, हमें गेन हुआ है। बेसिकली यहाँ पे थ्री पीजीए और टू पीजीए क्या थे, एक दूसरे के साथ आइसोमर होते हैं, इसीलिए आइसोमरेज एंजाइम के प्रेजेंस में ये दोनों जो है वो कन्वर्जन शो करते हैं। टू पीजीए से मैंने कहा इनोलेज एंजाइम के प्रेजेंस में यहाँ पे किसका फॉर्मेशन होगा, टू फॉस्फोइनोल पायरुविक एसिड का फॉर्मेशन होगा। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह है कि जब टू फॉस्फोइनोल पायरुविक एसिड से two mole of pyruvic acid का फॉर्मेशन हुआ तो मैंने यहां पे क्या बोला कि यहां पे अगेन किसका फॉर्मेशन हो गया, टू मोर एटीपी मॉलिक्यूल यहां पे क्या हो गए, फॉर्मेशन को शो कर रहे हैं। और टू स्टेजेस होते हैं, इन्वेस्टमेंट फेज और पीएफ पीएफ फोर। ये तो मैंने आपको बता ही दिया कि यहाँ पे जो है सक्रियकरण की अवस्था भी होती है और साथ साथ ऊर्जा उत्पादन की भी अवस्था होती है, ठीक है। हम यहाँ पे ये टेन टाइप्स के बायोकेमिकल रिएक्शन, जैव रासायनिक अभिक्रियाओं को तो पढ़ चुके, लेकिन इससे हम कंक्लूजन क्या निकालते हैं, यहाँ पे बेसिकली एटीपी कैलकुलेशन की बात करेंगे और साथ साथ ये भी बात करेंगे कि इससे पर्टिकुलर जो भी मध्यवर्ती उत्पाद हमें बनते हुए दिखाई दे रहे हैं इस ग्लाइकोलाइसिस में, जो भी इंटरमीडिएट प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होता है, जैसे सपोज यहाँ पे पीजीएल का फॉर्मेशन फॉर्मेशन हुआ है, ठीक है। तो हम यहाँ पे ये देखेंगे कि पीजीएल का फॉर्मेशन तो हुआ है, लेकिन ये पीजीएल जो है आगे जाकर के कौन से अदर कंपाउंड के जो है फॉर्मेशन में रेस्पॉन्सिबिलिटी प्ले करते हैं, हम ये देखेंगे। जैसे फॉस्फोग्लिसरिक एसिड है, इससे ये कहा जाता है कि इससे एमाइनो एसिड का फॉर्मेशन होता है। तो हम ये देखेंगे कि यहाँ पे आखिर कौन से एमाइनो एसिड हैं जिसका फॉर्मेशन पीजीए से होता है, और ये भी देखेंगे कि यहाँ पर किस किस स्टेज में एटीपी का यहाँ पे फॉर्मेशन हुआ है, कितने एटीपी का जो है शुद्ध लाभ मतलब नेट गेन होता है। हम इन सभी चीजों की जो है बात करने वाले हैं नेक्स्ट पर्टिकुलर पॉइंट में। ये क्या है हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या मैं आपको बताने वाला हूं एटीपी कैलकुलेशन के बारे में। हमारा इसी टॉपिक में हम ग्लाइकोलाइसिस में हम क्या पढ़ रहे हैं, ये हमारा ग्लाइकोलाइसिस में अब हमारा टॉपिक क्या है, ये लिखा मैंने ग्लाइकोलाइसिस, और इस ग्लाइकोलाइसिस में अब मैं आपको बताने वाला हूं एटीपी कैलकुलेशन के बारे में। किसके बारे में? ये जो एटीपी का कैलकुलेशन होता है कि किस तरह से यहाँ पे टोटल एटीपी को कैलकुलेट करेंगे। मैं इन सभी पर्टिकुलर पॉइंट को वन बाय वन डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है। अब देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ पे बात करते हैं कि एटीपी यूज कितने हुए, ठीक है। मैंने यहाँ पे लिख दिया यूज ऑफ एटीपी, ठीक है। यूज ऑफ एटीपी को समझते हैं। अगेन पर्टिकुलर उस स्लाइड पे आते हैं जो मैंने अभी आपको बताया कि यहाँ पे बेसिकली यूज ऑफ एटीपी कितना हुआ। देखिए वन एटीपी को हमने यहाँ पे यूज किया, वन एटीपी को यहाँ यूज किया है, तो मतलब यहाँ पे बेसिकली टू एटीपी को हमने क्या किया, यूज किया, ठीक है। अगेन हम यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे यूज ऑफ एटीपी जो है आपको कितने एटीपी का मिला, मैंने कहा यहाँ पे टू एटीपी को हमने यूज किया, ठीक। अब हम ये बात करते हैं कि ये जो सेकेंड स्टेज था जिसे हम पे ऑफ फेज कहते हैं, वहां पे कितने एटीपी का फॉर्मेशन हुआ है। अगेन यहाँ पे देखते हैं इस पर्टिकुलर डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन में, देखिए यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है कि टू एटीपी यहाँ पे इसका फॉर्मेशन हो रहा है और टू एटीपी का फॉर्मेशन इस स्टेज में हो रहा है। मतलब यहाँ पे फॉर्मेशन कितने एटीपी का हो रहा है, मैंने कहा डायरेक्ट डायरेक्ट फॉर्मेशन की बात कर रहा हूं मैं, एन ए डी एच टू से होने वाले फॉर्मेशन की बात नहीं कर रहा। डायरेक्ट एटीपी का फॉर्मेशन जो है वो बेसिकली यहाँ पे फोर एटीपी का दिख रहा है। कितने एटीपी का, मैंने कहा यहाँ पे फोर एटीपी का डायरेक्ट फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे लिख रहा हूँ डायरेक्ट फॉर्मेशन, ठीक है। डायरेक्ट फॉर्मेशन कितने एटीपी का होता है, डायरेक्ट फॉर्मेशन कितने एटीपी का होगा, मैंने कहा यहाँ पे फोर एटीपी का हमें डायरेक्ट फॉर्मेशन देखने को मिला। तो इसके बेसिस पे हमें ये समझना है कि टोटल एटीपी मतलब टोटल एटीपी मिले कितने, डायरेक्ट एटीपी, गेन एटीपी, जिसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं नेट गेन एटीपी, ठीक है। और यहीं से क्वेश्चन आता है कि यहाँ पे ग्लाइकोलाइसिस में जो है नेट गेन एटीपी मतलब प्रत्यक्ष रूप से कितने एटीपी का शुद्ध लाभ होता है। तो देखिए यहां पर फर्स्ट स्टेज में टू एटीपी को यूज किया और मिले कितने, मैंने कहा टू एटीपी को यूज करने के बाद हाँ यहाँ पे हमें बेसिकली फोर एटीपी मिले हैं। तो यहाँ पे नेट गेन क्या हो जाएगा, फोर माइनस टू कितना हुआ, मैंने कहा टू एटीपी का यहाँ पर क्या होता है, नेट गेन होता है, शुद्ध लाभ होता है। डायरेक्ट फॉर्मेशन की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब मैं आपको बताने वाला हूं टोटल एटीपी कितने बने, ठीक है। यहां पर हम NADH2 से मिलने वाले एटीपी की भी बात करेंगे कि यहां पे टोटल एटीपी ग्लाइकोलाइसिस में कितने का फॉर्मेशन होता है। नेट गेन तो हमने देख लिया, यहां पे अब देखने वाले हैं नेट गेन के बाद टोटल एटीपी का फॉर्मेशन कितना होता है। लेकिन इससे पहले एक कंसेप्ट, एक स्टार पॉइंट मैं आपको बताने वाला हूं कि आखिर ये NADH2 और FADH2 जो होता है बेसिकली इससे किसका फॉर्मेशन होता है। देखिए हम अगर किसकी बात करें, हम अगर यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल किसकी बात कर रहे हैं, NADH2 की बात कर रहे हैं कि ये जो NADH2 होता है स्टूडेंट बेसिकली ये कहा जाता है कि वन मोल ऑफ, मैंने कहा वन मोल ऑफ NADH से कितने एटीपी का फॉर्मेशन होता है? मैंने कहा यहाँ पर 3 एटीपी का फॉर्मेशन होता है। और दूसरा कंसेप्ट क्या है, ये हमेशा आपको इस चैप्टर में लर्न करना है कि 1 NADH2 जो होता है, 1 मोल ऑफ NADH2 से 3 एटीपी का फॉर्मेशन होगा। लेकिन इसके साथ साथ एटीपी फॉर्मेशन का, एटीपी को गेन करने का सोर्स एक और होता है जिसे हम कहते हैं FADH2। क्या कहते हैं इसे? इसे कहा जाता है FADH2। और यहाँ पे specially 1 mole of FADH2 की बात करते हैं तो इससे कितने एटीपी मिलते हैं? मैंने कहा इससे 2 एटीपी मिलते हैं। कितने? मैंने कहा इससे 2 एटीपी मिलते हैं। तो अब इस कंसेप्ट को यूज करना है ग्लाइकोलाइसिस के प्रोसेस में, ठीक है। यहां देखिए इस पर्टिकुलर डायग्राम में आपको क्या देखने को मिला, इस पर्टिकुलर डायग्राम में आपको देखने को मिला कि कितने NADH2 का फॉर्मेशन हो रहा है सेकेंड स्टेज पे ऑफ फेज में। मैंने कहा यहाँ पे 2 NADH2 का फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। तो इसी 2 NADH2 का फॉर्मेशन जो हो रहा है यहाँ पे इसको समझने की कोशिश करते हैं। मैंने कहा ये देखिए यहाँ पे इनडायरेक्ट फॉर्मेशन जो हो रहा है एटीपी का, हम इसकी भी बात करेंगे। यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कितने NADH2 थे, मैंने कहा 2 NADH2 थे, ठीक है। और मैंने अभी आपको ये कंसेप्ट प्रोवाइड किया है कि 1 मोल ऑफ NADH2 से 3 एटीपी बनते हैं। तो यहाँ पे कितने मोल है, यहाँ पे 2 मोल ऑफ NADH2 का फॉर्मेशन होता है ग्लाइकोलाइसिस में। तो NADH2 से बेसिकली यहाँ पे 2 इंटू थ्री एटीपी मिलेंगे कि नहीं? मैंने कहा 2 मोल है तो 2 से मल्टीप्लाई कर दिया, और 1 मोल से कितने मिलते हैं, 3 एटीपी मिलते हैं। टोटल कितने हो गए, मैंने कहा यहां पर 6 एटीपी का क्या हो गया NADH2, मतलब 2 मोल ऑफ NADH2 से हमें 6 एटीपी का फॉर्मेशन जो है ग्लाइकोलाइसिस में देखने को मिला। लेकिन अब हम देखते हैं टोटल कितना मिला, ठीक है। टोटल की बात करें तो देखिए मैंने कहा नेट गेन कितने का हुआ था, 2 एटीपी का हुआ था। यहां पे इनडायरेक्टली जो NADH2 से कितना फॉर्मेशन हो रहा है, 6 एटीपी का हो रहा है। तो टोटल एटीपी कितने बन गए ग्लाइकोलाइसिस में, मैंने कहा 8 एटीपी का फॉर्मेशन जो होता है वो बेसिकली टोटल एटीपी होता है, जिसमें मैंने सोर्स को मतलब NADH2 से मिलने वाले एटीपी को भी क्या कर लिया है, काउंट कर लिया है, जिसमें indirect as well as the direct ATP का फॉर्मेशन दोनों मैंने बात की है, ठीक है। हमने यहाँ पे एटीपी कैलकुलेशन को समझा। एक और बार मैं आपको बताने वाला हूं कि हमने कैसे डिसाइड किया। देखिए अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है नेट गेन एटीपी, मतलब कितने एटीपी का शुद्ध लाभ आता है, तो बेसिकली आपका आंसर होगा 2 एटीपी, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमने ये देखा कि यूज ऑफ एटीपी जो है फर्स्ट फेज में हमने 2 एटीपी यूज किया है ना, उसके बाद कितने एटीपी मिले हमें सेकंड स्टेज में, मैंने कहा 4 एटीपी मिले। तो बेसिकली नेट गेन कितने का हुआ, 4 माइनस टू, टू एटीपी का नेट गेन हुआ। लेकिन अगर हम यहाँ पे टोटल एटीपी की बात करें तो हमने देखा यहाँ पे 2 NADH2 का फॉर्मेशन हो रहा था सेकंड स्टेज में, और 1 मोल ऑफ NADH2 से 3 एटीपी मिलते हैं, तो 2 मोल ऑफ NADH2 से कितने मिलेंगे, मैंने कहा 2 इंटू थ्री सिक्स मिलेंगे। तो यहाँ पे 6 एटीपी जो है वो NADH2 से मिला, 2 एटीपी का नेट गेन हो रहा था, 6 प्लस 2 कितने मिल गए हमने, हमने कहा यहाँ पर 8 एटीपी का क्या हो गया, फॉर्मेशन हो गया। ठीक है, यहाँ पर एटीपी कैलकुलेशन को समझना बहुत जरूरी है क्योंकि यहाँ से भी बहुत बार क्वेश्चन आता है, न केवल एंजाइमेटिक जो रिएक्शन होते हैं वहां से आते हैं, बल्कि ग्लाइकोलाइसिस से एटीपी कैलकुलेशन पे भी मैक्सिमम चांसेस हैं, यहां से भी क्वेश्चन आता है। अब देखिए हम समझने की कोशिश करते हैं कुछ और बातें जो हमें यहां पर स्टडी करना होता है, मतलब कुछ more necessary thing about the glycolysis मैं आपको बताने वाला हूं। और ये क्या है, देखिए हमने कहा था कि ग्लाइकोलाइसिस में किसका फॉर्मेशन होता है, इसका इंटरमीडिएट प्रोडक्ट जो मैंने बनाया था वो क्या था, मैंने कहा था PGAL था। क्या था, PGAL था। और PGAL को क्या कहते हैं आपको पता है, इसी को कहते हैं फॉस्फोग्लिसरेल्डिहाइड। क्या कहते हैं इसे, मैंने कहा इसे कहा जाता है फॉस्फोग्लिसरेल्डिहाइड। क्या कहते हैं, ग्लिसरेल्डिहाइड कहा जाता है। लेकिन यहां से क्वेश्चन क्या पूछते हैं एग्जाम में, यहां से क्वेश्चन ये आता है कि ये जो PGAL है, फॉस्फोग्लिसरेल्डिहाइड है, इसका फॉर्मेशन जो है, इसका फर्दर यूज कैसे कर सकते हैं। मैंने कहा इसका यूज जो है वो ग्लिसरॉल के फॉर्मेशन में होता है। या डायरेक्टली क्वेश्चन आएगा कि ग्लिसरॉल का फॉर्मेशन पर्टिकुलर किस मध्यवर्ती उत्पाद से होता है जो हमें यहाँ पे ग्लाइकोलाइसिस में फॉर्मेट होते हुए दिखते हैं। तो मैंने कहा ये होता है PGAL। PGAL का यूज किया जाता है ग्लिसरॉल सिंथेसिस में, इसका यूज किया जाता है। तो हमने लिख दिया कि ग्लिसरॉल सिंथेसिस में यहाँ पर यूज में आने वाला कंपाउंड इंटरमीडिएट प्रोडक्ट कौन सा है, PGAL होता है। ठीक है, और इसी ग्लिसरॉल से हमें क्या मिलेगा, मैंने कहा यहाँ पे हमें इसी ग्लिसरॉल से फैट मिल जाने वाला है, मतलब वसा हमें प्राप्त होगा। ठीक है, इसके बाद देखते हैं यहाँ पे PGL की बात कर ली है, अब सीधे बात करते हैं हम PGA की। ठीक है, यहाँ पे PGL के साथ हमें PGA भी मिला था इंटरमीडिएट प्रोडक्ट में ग्लाइकोलाइसिस जब हमने स्टडी किया। तो यहाँ पे देखिए PGA को क्या कहते हैं, पहले हम ये देख लेते हैं। आप जानते हैं कि PGA को कहते हैं फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। क्या कहते हैं, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड कहते हैं, या फिर इसी को क्या कह सकते हैं, ये एक एसिड को यहाँ पर अगर, अगर या क्या करें हम यहाँ पे 8 सफिक्स से इसको क्या कहते हैं रिप्लेस कर दें, तो हम इसको क्या कह सकते हैं, हम इसको फॉस्फोग्लिसरिक एसिड के साथ साथ फॉस्फोग्लिसरेट भी कह सकते हैं। ठीक है, अब हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पर PGA जो होता है बेसिकली PGA से कितने यहाँ पे बेसिकली किसका फॉर्मेशन होने वाला है। मैंने कहा था यहाँ पे PGA से हमें एमाइनो एसिड, एमिनो अम्ल का क्या होता है, सिंथेसिस होता है। किसका? मैंने कहा यहाँ पर एमिनो अम्ल का क्या होगा? सिंथेसिस होगा, संश्लेषण होगा। लेकिन मैं यहाँ पे आपको बता दूं एमिनो अम्ल का जो है सिंथेसिस तो होता है, लेकिन आखिर वो कौन से एमिनो अम्ल हैं जिसका सिंथेसिस यहाँ से होता है, हम ये बात करते हैं। क्योंकि ऑप्शन में आपको डायरेक्टली एमाइनो एसिड न देकर के तीनों ऑप्शन में एमाइनो एसिड, वो तीन एमाइनो एसिड जिसका फॉर्मेशन पीजीए से होता है, ये आ सकता है। ठीक है, ये कौन से एमाइनो एसिड होते हैं हम इसकी बात करते हैं। यहाँ पे एक एमाइनो, एमाइनो एसिड होता है सेरीन। क्या होता है? सेरीन होता है। एक एमाइनो एसिड जिस जो कि बेसिकली पीजीए से बनते हैं, ये क्या होता है? ये होता है ग्लाइसिन। क्या होता है? ग्लाइसिन होता है। सेरीन ग्लाइसिन के साथ साथ एक और एमाइनो एसिड का फॉर्मेशन होता है, इसे हम क्या कहते हैं? इसे कहा जाता है सिस्टीन। क्या कहते हैं? सिस्टीन कहा जाता है। तो सेरीन, ग्लाइसिन और सिस्टीन तीन प्रकार के अमाइनो एसिड का संश्लेषण ये ग्लाइकोलाइसिस में मिलने वाले मध्यवर्ती उत्पाद इंटरमीडिएट प्रोडक्ट किससे होगा? फॉस्फोग्लिसरिक एसिड या ग्लिसरेट से होता है। ठीक है, अब यहाँ पे कुछ और बात हम कर लेते हैं ग्लाइकोलाइसिस के बारे में जो जानना बहुत जरूरी है। देखिए मैंने आपको क्या बताया, ग्लाइकोलाइसिस का एंड प्रोडक्ट क्या था, मैंने कहा अंतिम उत्पाद क्या था ग्लाइकोलाइसिस का। आपने देखा वहां पे two mole of pyruvic acid बना था। यहां पर ये देखने वाले हैं कि ये जो ग्लाइकोलाइसिस का जो अंतिम उत्पाद जिसे हमने कहा पायरुविक एसिड, ठीक है, तो ये पायरुविक एसिड क्या करते हैं, एक अन्य प्रकार का एसिड जिसे क्या कहा जाता है, ग्लूटामिक एसिड। क्या कहते हैं इसे? कहते हैं इसे ग्लूटामिक एसिड कहते हैं। अब ये जो ग्लूटामिक एसिड है उसके साथ ये पायरुविक एसिड जुड़ जाते हैं और जुड़ करके किसका फॉर्मेशन करते हैं, मैंने कहा ये एलेनिन का फॉर्मेशन करते हैं। किसका? मैंने कहा यहाँ पर किसका फॉर्मेशन होगा, यहाँ पर एलेनिन का फॉर्मेशन होता है। मतलब यहाँ पे ये पता होना चाहिए कि पायरुविक एसिड से मैंने कहा जब ये पायरुविक एसिड जो कि अंतिम उत्पाद होता है ग्लाइकोलाइसिस का, ये अगर ग्लूटामिक एसिड से अगर मिल जाता है तो किसका फॉर्मेशन होगा, मैंने कहा यहाँ पे एलेनिन का फॉर्मेशन होगा। ठीक है, अब लास्ट पॉइंट जो हम इसी नोट पॉइंट में डिस्कस करते हैं वो क्या है, अब मैं आपको समझाने वाला हूं कि आखिर अगर हम किसकी बात करें, हम अगर बात करें कि बेसिकली इस पूरे ग्लाइकोलाइसिस के प्रोसेस में हमने जो है इनपुट क्या किया और आउटपुट क्या मिला। ठीक है, हमने बेसिकली इनपुट मतलब बेसिकली हमने यूज क्या किया, उससे मिला क्या। तो यहाँ पे दो टेबल बनाते हैं, ये शॉर्टकट पॉइंट है, ये भी कंसेप्ट का पॉइंट है, मैं आपको बस यहाँ पे ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर एक तरफ के कॉलम में हमने लिखा इनपुट, ठीक है, कि हमने क्या बेसिकली किसको यूज किया और किस हमें मिला क्या। ठीक है, यहाँ पे लिखा इनपुट और यहाँ पे बेसिकली मैं लिख रहा हूँ आउटपुट। ठीक है, ये भी एटीपी कैलकुलेशन में भी हम इसको काउंट कर सकते हैं। बेसिकली यहाँ पे हम देखने वाले हैं इनपुट क्या किया था। मैंने आपको बताया कि यहाँ पे ग्लाइकोलाइसिस में हमने इनपुट क्या किया, यूज में क्या लिया, हमने यहाँ पे वन मोल ऑफ ग्लूकोज को यूज में लिया, इनपुट किया। ठीक है, तो वन मोल ऑफ ग्लूकोज को इनपुट किया और इससे हमें आउटपुट क्या मिला, आउटपुट मिला यहाँ पे 2 mole of pyruvic acid. Directly यहाँ से भी क्वेश्चन आता है कि when we input the 1 mole of glucose into the process of glycolysis, how many mole will be form of the pyruvic acid as output product. ठीक है, तो your answer will be 2 mole. यहाँ पे ये देखा। अब नेक्स्ट पॉइंट हम यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे अगर इनपुट की ही बात करें तो यहाँ पर हम इनपुट करने वाले हैं किसका, मैंने कहा जब हमने, अ, फर्स्ट स्टेज इन्वेस्टमेंट स्टेज देखा वहाँ पे हमने 2 एटीपी यूज में लिया, मतलब बेसिकली हमने क्या किया, 2 एटीपी को क्या किया मैंने यहाँ पे 2 एटीपी को इनपुट किया ग्लाइकोलाइसिस के बाद यहाँ पर हमें आउटपुट में क्या मिल जाएगा, आउटपुट में यहाँ पे 4 एटीपी का फॉर्मेशन हो जाता है। तो यहाँ पे आउटपुट और इनपुट पे भी कई बार क्वेश्चन आपको मॉड्यूल में देखने को मिलेगा, वही मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, नेक्स्ट पॉइंट ये है कि अगर यहाँ पे टू एन ए डी प्लस, ठीक है, टू एन ए डी प्लस को हमने इनपुट किया ग्लाइकोलाइसिस में तो आउटपुट क्या मिलेगा, आउटपुट मिलेगा यहाँ पे बेसिकली क्या, यहाँ पे मिलेगा two N A D H two मिलेगा, या फिर इसी two N A D H two को हम अगर आयनाइजेशन के फॉर्म में लिखें, आयनीकरण अवस्था में लिखें, तो हम इसको लिख सकते हैं two N A D H plus two H plus. क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, लिख सकते हैं ये two N A D plus two H plus भी लिख सकते हैं, जो basically two N A D H two का क्या करते हैं, फॉर्मेशन करते हैं। ठीक है, हमने यहाँ पर इनपुट को देखा और उससे क्या मिला आउटपुट, हमने ये भी स्टडी किया। ठीक है, और साथ साथ एटीपी कैलकुलेशन को भी देख लिया, और जो इंटरमीडिएट जो उत्पाद बनते हैं उससे बेसिकली किस अदर टाइप के कंपाउंड का फॉर्मेशन होता है, हमने ये भी स्टडी किया। और इस पर्टिकुलर लेक्चर में हमने क्या देखा, मैंने पूरा ग्लाइकोलाइसिस के बारे में बेसिक बातों से शुरू किया और उसके बाद जो 10 टाइप के बायोकेमिकल रिएक्शन होते हैं उसके बारे में आपको कंप्लीट बताया। नेक्स्ट लेक्चर में हम क्या पढ़ेंगे, ग्लाइकोलाइसिस के बाद हम पढ़ेंगे क्रेब्स साइकिल के बारे में। क्रेब्स चक्र के बारे में एक कंप्लीट साइकिल होता है, वहां पर भी देखेंगे किस तरह से एटीपी मॉलिक्यूल बनते हैं और एटीपी कैलकुलेशन की भी बात करेंगे, एक कंप्लीट साइकिल की बात करेंगे। ठीक है, so next lecture will be about the Krebs cycle. तब तक के लिए जय हिंद, जय राजधानी।